नमस्कार दोस्तों, wealth sky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और जैसा कि आज nifty 77 पॉइंट गिर के बंद हुआ है 10,500 के करीब, तो देखेंगे हम अब nifty का डाटा, जो Option Chain का डाटा है वो कितना चेंज हुआ है। क्या nifty 10,400 की तरफ बढ़ेगा आगे, जबकि अगले हफ्ते जब एक्सपायरी है उस हफ्ते में क्या यहीं 10,500 पे Support लेके दोबारा 10,600 की तरफ बढ़ेगा nifty. तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन डाटा पे और देखते हैं कि क्या कंडीशन बनती है। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पर कि मैं आपको बताऊंगा कि अब डाटा क्या बोल रहा है और कोशिश करेंगे चेक करने की कि यहाँ पे अब नीचे क्या nifty 10,400 की तरफ बढ़ेगा या 10,500 पे ही Support लेने की कोशिश करेगा, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पे कह सकते हैं जो लॉन्ग अनवाइंडिंग चल रही है मार्केट में, उसके चलते मार्केट में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हो रहा है। और आज भी वही प्रेशर था कि जो पुट राइटर थे वो तेज़ी से अपनी पोजीशन काट रहे हैं, उसके चलते यहाँ पे मार्केट अपने आप नीचे गिरता जा रहा है। तो जैसे कि देखते हैं सबसे पहले कि आज nifty जो क्लोज हुआ है वो 10,526 पे हुआ है। तो सबसे पहले देखेंगे हम 10,500 की कॉल और पुट में क्या हो रहा है। तो जैसे कि ये पुट है तो यहाँ पे देखा जाए तो देखिए यहाँ पे तो पुट पे तो यहाँ पे अनवाइंडिंग ही हुई है। यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट जो ऑलमोस्ट घटा है करीब करीब 1,34,000 से, तो जो टोटल ओपन इंटरेस्ट आ रहा है वो यहाँ पे आ रहा है 29 लाख का, यानी 29 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है 10,500 की पुट पे। ठीक है दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ये। अब इसके कंपेयर में अगर हम कॉल की बात करें तो 10,000 की कॉल पे क्या हो रहा है, 10,500 की कॉल पे कि यहाँ पे 4,75,000 का चेंज ऑफ ओआई यहाँ पे ऐड हुआ है, यानी टोटल ओआई हो गया यहाँ पे 17 लाख का, ऑलमोस्ट साढ़े सत्रह लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है 10,500 पे। ठीक है, अभी यहाँ पे एज देखा जाए तो पुट का ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू कॉल का, यानी अभी कह सकते हैं कि 10,500 पे अभी भी जो पुट राइटर है यानी जिन्होंने तेज़ी करी हुई है वो अभी टिके हुए हैं। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि अभी टिके हुए हैं वो। उसके बाद देखेंगे कि 10,500 अगर टूटता है तो क्या होता है। तो ऊपर का लेवल देख लेते हैं कि सबसे पहले जैसे कि 10,600 को देख लेते हैं, क्योंकि दस हज़ार क्योंकि nifty 10,500 के करीब बंद हुआ है तो 10,600 भी एक हमारे लिए हर्डल बन गया है। देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। देखिए जैसे ही nifty ने 10,600 तोड़ा तो ये जो इतना तेज़ी से प्रेशर आया तो यहाँ पे देखिए कि कितना ज़्यादा ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट साठ सात लाख बत्तीस हज़ार का ओपन इंटरेस्ट चेंज हुआ और जो शेयर्स अब यहाँ पे रह गए हैं टोटल वो 20 लाख के ही रह गए हैं। इसके कंपैरिजन अगर देखा जाए तो यहाँ पे पुट कॉल में क्या हुआ, 10,600 की कॉल में ऑलमोस्ट 6,27,000 का ओपन इंटरेस्ट बढ़ गया, जो कि टोटल ओपन इंटरेस्ट हो गया 30 लाख का। यानी 10,600 आपके लिए अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट हर्डल बन गया है कि यहाँ पे nifty रेजिस्टेंस फेस करेगा ही करेगा, ये कंडीशन बन रही है अभी। यानी अब क्या हो रहा है मार्केट में, जैसे मार्केट नीचे आता जा रहा है एक एक लेवल तोड़ के, वैसे यहाँ पे कॉल राइटर्स बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, क्योंकि कायदे से अगर देखा भी जाए कि अगले हफ्ते एक्सपायरी है तो ज़्यादा प्रीमियम देखा जाए तो कॉल्स में ज़्यादा है, क्योंकि नीचे से मार्केट ऊपर गया था तो कॉल्स आपको ज़्यादा महंगी मिल रही थी, तो वहाँ पे तेज़ी से कॉल राइटिंग चल रही है, तो वो चीज़ है। तो कॉल राइटिंग चल रही है तो यहाँ पे मार्केट नीचे शिफ्ट होता जा रहा है। अब ये देखते हैं कि यहाँ पे अगर 10,500 टूटता है तब क्या होता है। मान लीजिए दोस्तों कि 10,500 टूट जाता है, तो 10,500 अगर टूटता है तो ये मान के चलिए 10,500 पे है 29 लाख Share और 10,600 पे है 20 लाख Share. ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट देखा जाए तो 50 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है 10,500 और 10,600 को मिला के, कि अगर 10,500 टूटता है, इसके कंपैरिजन पे अगर मैं कॉल पे बताऊं तो कॉल पे भी करीब करीब 47 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा है। अगर 10,500 टूटता है तो ऑलमोस्ट ये ओपन इंटरेस्ट जो कि पुट पे खड़ा हुआ है ये शिफ्ट होता हुआ दिखाई देगा आपको कॉल्स में, और मार्केट में वीकनेस होती जाएगी और आपको बहुत ही आसानी से 10,350 तक के टारगेट, इवन 10,300 तक के टारगेट दिख सकते हैं, क्योंकि ये जिन्होंने यहाँ पे पुट बेची हुई है, यहाँ पे जो लॉन्ग क्रिएट किए हुए हैं, ये अपनी पोजीशन हल्की करना चालू करेंगे, जिसके जिससे कि मार्केट में नीचे वीकनेस बढ़ सकती है। तो 10,500 पे आप नज़र रखिए। और इम्पॉर्टेंट लेवल तो नीचे की साइड अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो एक बार ये कोशिश कर सकते हैं कि जो 10,440 से मार्केट जब दोबारा चला था ऊपर 10,700 तक गया था, तो वहाँ पे एक मार्केट एक इम्पॉर्टेंट Support ले सकता है अगर कोई गैप डाउन ओपनिंग होती है। अगर मंडे को गैप डाउन ओपनिंग होती है, मान लीजिए 50 पॉइंट की गैप डाउन ओपनिंग होती है, तो आपकी फर्स्ट ट्रेड जो होगी वो बाय साइड होगी, ये होप में कि एक बार मार्केट 10,500 के ऊपर आ सकता है। इस जो स्टॉप लॉस होगा वो करीब करीब मान के चलिए 10,410 के आसपास का होगा। अगर nifty 10,450 के नीचे खुलता है, उस केस की मैं बात कर रहा हूँ। अब बहुत से लोग बात करते हैं कि nifty अगर मान लीजिए 10-20 पॉइंट की रेंज में खुलता है तो क्या करना चाहिए। दोस्तों हमेशा याद रखिए कि ऑप्शन डाटा आपको जो इम्पोर्टेंस बताता है वो एक गैप अप और गैप डाउन की सिचुएशंस में आपको कैसे लड़ना है उसके बारे में बताता है, क्योंकि मार्केट खुलता है उसके बाद एक डाटा चेंज हो जाता है। करीब करीब कह सकते हैं कि आज का जो डाटा होगा वो मंडे को आपको एग्जैक्टली 11 बजे या 12 बजे तक ही हेल्प करता है। 12 बजे के बाद ऑलमोस्ट एक नया डाटा ऐड होने लगता है, क्योंकि 12 बजे के बाद क्या होता है, जो प्रीमियम्स होते हैं कॉल और पुट के वो तेज़ी से घटने लगते हैं, टाइम डिके होने लगता है, जिससे राइटर को बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। तो काफ़ी ज़्यादा राइटर एक्टिवली काम करने आते हैं 12 बजे के बाद। तो इसीलिए आपको जो भी एक दिन का डाटा होता है वो आपको 12 बजे से पहले ही हेल्प करता है कि उस टाइम पे आपको सिचुएशन कैसी मिल रही है। और आप इजीली अगर आपको मार्केट एक लेवल के नीचे, जैसे कि मान लीजिए 10,500 के लेवल के नीचे आपको मार्केट मिल रहा है, तो आप एक बाय साइड की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं इस होप में कि एक बार मार्केट ऊपर रिकवर हो सकता है। तो ये चीज़ होती है यहाँ पे। तो 10,500 बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है हमारे लिए। अगर 10,500 टूटता है तो आपको 10,400 बहुत आसानी से दिख जाएगा, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो आप एक बार गैप डाउन ओपनिंग होती है तो आप एक बार 10,420 के या 10,400 के स्टॉप लॉस से जो फर्स्ट ट्रेड होगी वो आपकी बाय साइड की होगी। कम से कम गैप डाउन होना चाहिए 50 पॉइंट का, ये कंडीशन लग रही है यहाँ पे। सेम अगर गैप अप होता है और 10,600 के पास nifty खुलता है, 10,600 के पास या 10,600 के ऊपर खुलता है, तो आपकी जो फर्स्ट ट्रेड होगी वो शॉर्ट साइड के लिए बन सकती है और उसमें आप 20 30 40 पॉइंट का मुनाफा कमा सकते हैं। देन उसके बाद देखेंगे कि मार्केट लाइव ट्रेड सेशन में कैसे बिहेव करता है। अभी जो रेंज बन रही है वो एक्सपायरी के वीक की है, तो इसलिए मार्केट में वॉलेटिलिटी थोड़ी ज़्यादा होगी। बहुत ही तेज़ी से यहाँ पे ऑप्शंस के प्रीमियम चेंज होते हैं और वॉल्यूम्स भी बहुत तेज़ी से चेंज होते हैं। चेंज ऑफ ओआई डाटा भी बहुत तेज़ी से ही चेंज होगा, क्योंकि अब प्रीमियम का जो डिके होगा वो बहुत फास्ट होगा, क्योंकि अब टाइम ज़्यादा बचा नहीं है, मुश्किल से 4 या 5 ट्रेडिंग सेशन बचे हुए हैं। तो इस चीज़ को आप बिल्कुल दिमाग में ध्यान से रखिएगा, क्योंकि अब मार्केट में वॉलेटिलिटी आती हुई दिखाई देगी तो आपको बार-बार ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि कौन से लेवल पे मार्केट ट्रेड कर रहा है। अगर एक लेवल टूटता है तो आपको एक प्रेशर क्रिएट होता हुआ दिखाई देगा मार्केट में। ऊपर की साइड अब आप भूल जाओ कि 10,700 तक मार्केट जा सकता है। फिलहाल इस सीरीज़ में, इस सीरीज़ का जो रेंज बन सकती है वो यही बन सकती है, शायद 10,500, नीचे 10,440 और ऊपर 10,550। ये 100 पॉइंट की रेंज में शायद nifty ट्रेड कर सकता है अगले हफ्ते में, और इसी के बीच में शायद एक्सपायरी हो सकती है एज पर अभी जो डाटा बन रहा है। तो आई होप दोस्तों ये डाटा आपको समझ में आ गया होगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।